Good morning students. Today I am going to teach you chapter money and today's topic is subtraction of money. आज हम क्या पढ़ेंगे? सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ा था? एडिशन ऑफ मनी। आज हम इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे? सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी मीन्स हम सब्ट्रैक्ट करना सीखेंगे। तो जैसे हमने अपने प्रीवियस वीडियो में एडिशन करना सीखा था, ठीक उसी तरीके से हमें इसमें भी वही करना है, बट हमें एडिशन के जगह पे क्या करना होगा? सब्ट्रैक्शन। तो आपको सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी ये टॉपिक सीखना है तो आपको क्या करना होगा? इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा, सुनना होगा कि मैं इस वीडियो में आपको कैसे बता रही हूँ, कैसे एग्जाम्पल आपके सामने सॉल्व कर रही हूँ। जब तक आप देखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तब तक आपकी समझ में भी नहीं आएगा। तो इसलिए आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा। तो मैं अब अपना टॉपिक आपके सामने मतलब बताने जा रही हूँ। क्या है हमारा टॉपिक? सब्ट्रैक्शन ऑफ मनी। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एग्जाम्पल लिखे हुए। तो इस एग्जाम्पल्स को मैं वन बाय वन सॉल्व करूँगी, जिससे आपकी समझ में अच्छे से आ जाएगा कि हमें सब्ट्रैक्ट कैसे करना है। तो हमारा पहला एग्जाम्पल क्या है? Rupees seventy six point forty five. ये क्या है? पॉइंट के बाद वाला नंबर क्या कहते हैं हम उसे? पैसे। ये क्या है? Rupees sixty seven and eighty पैसे। तो अब हमें क्या करना है? इसे सब्ट्रैक्ट करना है, मीन्स माइनस करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको कॉलम में लिखेंगे। क्या करेंगे हम? कॉलम में लिखेंगे। तो पहले हम यहाँ पे लिखेंगे rupees means seventy six rupees हो गया और फोर्टी फाइव क्या हो गए? पैसे। अब ठीक इसके नीचे हमें रुपीज़ के नीचे रुपीज़ लिखेंगे। पहले यहाँ पे सब्ट्रैक्शन का एक साइन बनाएंगे, फिर सिक्सटी सेवन और कितने पैसे हैं? एटी पैसे। अब हम क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो क्या लिखा है यहाँ पे? फाइव। फाइव में से हम ज़ीरो को माइनस करेंगे तो क्या आएगा? फाइव। बट फोर में से एट माइनस नहीं होगा तो हम क्या करेंगे? कैरी करेंगे, बोरो करेंगे। तो ये फोर्टीन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा? फाइव। तो अब फोर्टीन में से हम एट को माइनस कर सकते हैं तो हमारा आंसर क्या आएगा? सिक्स। पॉइंट है तो यहाँ पॉइंट हम लगा देंगे। अब फाइव में से सेवन तो माइनस नहीं होगा तो हम क्या करेंगे? सेवन से बोरो करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? फिफ्टीन।
तो हम, और यहाँ क्या हो जाएगा? सिक्स। अब फिफ्टीन में से सेवन हम माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? एट। और सिक्स में से हम सिक्स माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा? ज़ीरो। यहाँ पे रुपीज़। तो हमारा आंसर क्या आया? एट रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे। मीन्स हमने सेवेंटी सिक्स रुपीज़ और फोर्टी फाइव पैसे में से सिक्सटी सेवन रुपीज़ और एटी पैसे माइनस किए हैं तो हमारा आंसर आया rupees eight, means eight rupees and sixty five पैसे। ऐसे हम अपना सेकेंड एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे। तो पहले हमें क्या करना होगा? रुपीज़ लिखना होगा। फिर कितने रुपीज़ है? नाइन्टी एट। और कितने पैसे हैं? फोर्टी फाइव पैसे। फिर सब्ट्रैक्शन का हम साइन लगाएंगे, फिर रुपीज़ लिखेंगे, रुपीज़ के नीचे रुपीज़ लिखेंगे। ये फोर रुपीज़ है तो फोर कहाँ पे आएगा? एट के नीचे। नाइन के नीचे आपको नहीं लिखना है क्योंकि फोर क्या यहाँ पे वन नंबर है, मीन्स वंस की प्लेस है, तो हम इसे वंस की प्लेस पे ही रखेंगे। और यहाँ पे क्या है? ज़ीरो। अब पॉइंट लगा देंगे और कितने पैसे हैं? सिक्सटी पैसे। अब हम क्या करेंगे? इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। फाइव में से हमने ज़ीरो माइनस किया तो हमारा आंसर आया फाइव। फोर में से सिक्स माइनस नहीं होगा, हम बोरो करेंगे, ये फोर्टीन और ये क्या हो जाएगा? एट। तो फोर्टीन में से हमने सिक्स माइनस किया तो हमारा आंसर आया एट। अब एट में से हमने फोर को माइनस किया तो हमारा आंसर क्या आया? फोर। सॉरी, यहाँ पे सेवन आएगा, मैंने एट लिख दिया है गलती से। क्या आएगा? सेवन। सेवन में से हमने फोर को माइनस किया तो हमारा आंसर क्या आया? थ्री। क्या आएगा हमारा आंसर? थ्री। क्योंकि एट ने, फोर ने किससे बोरो किया था? एट से। तो एट ने इसे दिया तो ये कितना हो गया? फोर्टीन। और ये क्या हो गया? सेवन। सेवन में से फोर माइनस किया थ्री। फिर नाइन में से ज़ीरो माइनस होगा तो नाइन ही आएगा। और यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? रुपीज़। मीन्स हमारा क्या आंसर आया? रुपीज़ नाइन्टी एट और फोर्टी फाइव पैसे में हमने रुपीज़ फोर और सिक्सटी पैसे को माइनस किया तो हमारा आंसर आया रुपीज़ नाइन्टी थ्री और कितने पैसे आए? एटी फाइव पैसे। मीन्स आपको क्या करना है? पहले इस नंबर को लिखना है, फिर ठीक उसके नीचे इस नंबर को लिखना है, फिर वन बाय वन करके माइनस करना है। मीन्स फाइव में से ज़ीरो माइनस हुआ फाइव, फोर में से सिक्स माइनस नहीं होगा तो फोर ने एट से बोरो किया, मीन्स फोर्टीन हो गया। ये फोर्टीन में से सिक्स माइनस किया तो एट आया। फिर एट ने, फोर ने एट से बोरो किया था इसलिए एट के पास कितना बचा? सेवन। सेवन में से फोर माइनस किया तो थ्री, नाइन के नीचे ज़ीरो है means nine, means ninety three rupees और एटी फाइव पैसे। अब ठीक इसी तरीके से हम अपना थर्ड एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे। पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? रुपीज़, फिर एटी फाइव और कितने पैसे हैं? नाइन्टी। फिर हम माइनस का साइन लगाएँगे, रुपीज़ लिखेंगे। फोर्टी नाइन और कितने पैसे हैं? नाइन्टी फाइव पैसे। अब हम क्या करेंगे, इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब ज़ीरो में से फाइव माइनस नहीं होगा तो हम बोरो करेंगे। ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा एट। टेन में से हमने फाइव माइनस किया फाइव, एट में से नाइन बोरो नहीं कर पाएँगे, हम माइनस नहीं कर पाएँगे तो फाइव से एट क्या करेगा, बोरो करेगा। ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा एटीन। अब एटीन से हम नाइन माइनस कर सकते हैं तो क्या आएगा नाइन। अब फोर में से नाइन माइनस नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, फाइव क्या करेगा, एट से बोरो करेगा, ये हो जाएगा फोर्टीन और ये हो जाएगा सेवन। फोर्टीन से हम नाइन माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा फाइव और सेवन से हम फोर माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा थ्री। कैसे हमने माइनस किया, पहले हमने एटी फाइव रुपीज़ और नाइन्टी फाइव पैसे, नाइन्टी पैसे लिखे, फिर हमने ठीक उसके नीचे रुपीज़ फोर्टी नाइन और नाइन्टी फाइव पैसे लिखे, फिर हमने वन बाई वन क्या किया, माइनस किया। मीन जीरो में से फाइव माइनस नहीं होगा तो हमने क्या लिखा है यहाँ पर फाइव, टेन में से फाइव गया फाइव, यहाँ पे एटीन, एटीन में से नाइन गया नाइन, फोर्टीन में से नाइन गया फाइव, सेवन में से फोर गया three, means rupees thirty five and ninety five पैसे। अब हम अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। यहाँ पर क्या लिखा है, रुपीज़ सिक्सटी फोर और टेन पैसे और यहाँ पे थर्टी सेवन रुपीज़ और थर्टी पैसे। तो पहले हम क्या लिखेंगे, रुपीज़ सिक्सटी फोर और टेन पैसे, फिर उसके नीचे हम माइनस का साइन लगाएँगे थर्टी सेवन और थर्टी पैसे। अब हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। जीरो में से जीरो, जीरो वन में से थ्री नहीं बोरो होगा, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा इलेवन, इलेवन में से थ्री हमने माइनस किया एट, थ्री में से सेवन ने ये थर्टीन, ये हो जाएगा फाइव, थर्टीन में से सेवन माइनस किया हमने सिक्स, फाइव में से three two, means twenty six rupees eighty पैसे। अब ठीक इसी तरीके से हम अपना फिफ्थ एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे। फिफ्टी फाइव रुपीज़ है और सेवेंटी पैसे है, माइनस का साइन हमने लगा दिया, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ है और एटी क्या है, पैसे है। अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ज़ीरो, सेवन में से एट माइनस नहीं होगा, सेवनटीन, ये इसे देगा फोर, सेवनटीन में से एट माइनस होगा तो नाइन, फोर में से नाइन माइनस नहीं हुआ फोर्टीन, ये हो गया फोर, फोर्टीन में से हम नाइन माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा फाइव, फोर में से टू माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आएगा two, means twenty five rupees और नाइन्टी पैसे।
अब इसी तरीके से हम इसे भी सॉल्व करेंगे। रुपीज़ एटी नाइन और ट्वेंटी पैसे सब्ट्रैक्ट का साइन हम लगाएँगे। रुपीज़ एट बोला है तो एट यहाँ पर आएगा, यहाँ पे कुछ नहीं तो ज़ीरो लगा देंगे हम। सेवेंटी सिक्स पैसे। अब ज़ीरो में से सिक्स तो माइनस नहीं होगा तो हम क्या करते हैं, बोरो करते हैं। ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा वन। टेन में से हमने सिक्स माइनस किया, आंसर आया हमारा फोर। वन से सेवन माइनस नहीं होगा, ये बोरो करेगा नाइन से, ये हो जाएगा इलेवन, ये बन जाएगा एट। इलेवन में से हमने सेवन माइनस किया तो हमारा आंसर आया फोर। एट में से एट माइनस किया ज़ीरो, यहाँ पे क्या आएगा एट। मीन्स एटी रुपीज़ और फोर्टी फोर पैसे। कितने रुपीज़ हैं? एटी रुपीज़ और फोर्टी फोर पैसे। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। आपके सामने ऐसे एग्जाम्पल्स आएंगे और आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है। पहले आपको रुपीज़, पहले जो बिग नंबर है रुपीज़ वाला उसे ऊपर लिखेंगे और जो कम पैसे हैं, जो कम रुपीज़ है उसे हम नीचे लिखकर हम क्या करेंगे, वन बाय वन ऐसे माइनस करेंगे। Thank you and have a nice day.